हेलो एवरीवन, मैं विकास। जैसा कि आपका उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान में वन लाइनर प्रश्नों की सीरीज चल रही है, उसी क्रम में आपका अगला वीडियो है और आपका इस वीडियो में आपके जितने भी वन लाइनर प्रश्न होंगे वो मैं सभी कराऊंगा। पहला आपका प्रश्न है, उत्तर प्रदेश कितने राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? तो उत्तर प्रदेश है वो आपका सात राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है। अगला प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश के कितने केंद्र शासित प्रदेश की सीमाओं को स्पर्श करता है? तो ये आपका एक है। अगला प्रश्न देखेंगे, उत्तर प्रदेश में किस जिले की सीमाएं सर्वाधिक राज्यों को छूती हैं? तो जो सोनभद्र जिला है आपका, उस जिले की सीमाएं सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती हैं। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है वो आपका बलिया है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला आपका मुजफ्फरनगर है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जो जिला है वो आपका सहारनपुर है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला जो है वो आपका सोनभद्र है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो आपका लखीमपुर खीरी है। कौन सा है? लखीमपुरी खीरी। इसका क्या है? सात हज़ार छः सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। प्रश्न अगला है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में सबसे अधिक वर्षा होती है। प्रश्न अगला है, न्यूनतम वर्षा उत्तर प्रदेश के किस जिले में होती है? यानी सबसे कम किसमें होती है? आपकी मथुरा में होती है, और सबसे ज़्यादा वर्षा जो होती है वो आपकी गोरखपुर में होती है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है, उत्तर प्रदेश और हरियाणा की सीमा निर्धारण करने वाली नदी कौन सी है? तो आपकी ये यमुना नदी है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश के दक्षिण में पठार को क्या कहते हैं? तो दक्षिण में जो पठार है उसे कहते हैं बुंदेलखंड का पठार। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का विधानमंडल कितने सदनों का है? तो उत्तर प्रदेश का जो विधानमंडल है वो आपका द्विसदनात्मक है। प्रश्न अगला है, सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति के लोकसभा सदस्य किस राज्य में चुने जाते हैं? तो सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति के उत्तर प्रदेश में चुने जाते हैं। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में लोकसभा के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो लोकसभा के लिए आरक्षित जो सीटों हैं उनकी जो संख्या है वो आपकी सत्रह है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय में स्वीकृत न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? तो ये आपकी पचानवे है। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक बार राज्यपाल कौन नियुक्त हुए? तो सबसे ज़्यादा राज्यपाल जो बने हैं, सबसे ज़्यादा मोहम्मद शफ़ी कुरैशी। कितनी बार बने हैं आपके? दो बार बने हैं। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक बार मुख्यमंत्री कौन बना? तो सबसे ज़्यादा मुख्यमंत्री जो बना है वो बनी है कुमारी मायावती, और ये बनी है चार बार। कितनी बार बनी है आपकी? चार बार। प्रश्न अगला है कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ? तो उत्तर प्रदेश में नौ बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। प्रश्न आगे बढ़ेंगे, आपका प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? तो ये हुआ था 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ में। अगला प्रश्न है, राज्य वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो राज्य वित्त आयोग का गठन है वो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है राज्यपाल के द्वारा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो उत्तर प्रदेश योजना आयोग का जो अध्यक्ष है वो आपका कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में नगरीय स्वायत्त शासन की शुरुआत कब हुई? तो ये हुई थी 1916 ईस्वी में। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में लोक अदालतें कब शुरू हुई? तो लोक अदालतें वो मई उन्नीस सौ सतासी से शुरू हुई। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश शासन में सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? तो सबसे बड़ा अधिकारी होता है मुख्य सचिव। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा विधि अधिकारी कौन होता है? तो विधि अधिकारी जो होता है वो एडवोकेट जनरल होता है उत्तर प्रदेश में। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश लोकायुक्त अधिनियम कब पारित किया गया? तो लोकायुक्त अधिनियम जो है वो 1975 ईस्वी में पारित किया गया था। आगे बढ़ेंगे, अगला जो प्रश्न है आपका कि उत्तर प्रदेश लोकायुक्त की नियुक्ति कब की गई? तो ये की गई थी 14 सितंबर 1977 ईस्वी में। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश में राज्य के अधिकारियों की भर्ती किसके माध्यम से की जाती है? तो ये की जाती है राज्य के लोक सेवा आयोग के माध्यम से। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कहाँ स्थित है? तो ये आपका इलाहाबाद में स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत में गरीबों की संख्या किस राज्य में सबसे अधिक है? तो गरीबों की जो संख्या है वो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है। प्रश्न अगला है, एशिया का प्रथम डीएनए बैंक कहाँ स्थापित किया गया? तो ये आपका लखनऊ में स्थापित किया गया। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश की प्रथम दलित महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो ये थी आपकी कुमारी मायावती। प्रश्न अगला है, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय कौन सा है? तो ये आपका राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का प्रथम डीम्ड विश्वविद्यालय कहाँ है? तो ये आपका आगरा में है। और इस वीडियो का आपका लास्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का प्रथम वन्य जीव विहार कहाँ स्थित है? ये है चंदौली। तो इस वीडियो में आपके जितने भी वन लाइनर प्रश्न थे वो मैंने आपको सभी करा दिए हैं। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।